सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोस की अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे।
दोस्तों, आज की दुनिया में हर शख्स पैसे का भूखा है। वो ज़िंदगी में कितनी भी कमाई कर ले, लेकिन उसकी पैसों की भूख कभी शांत नहीं होती है। लेकिन कई बार ऐसी स्थितियाँ भी होती है जिसमें इंसान को सच में पैसों की बहुत ज़रूरत होती है और वो इसके लिए लाख कोशिश भी करता है, लेकिन बुरी किस्मत के चलते सब कुछ बेकार चला जाता है। क्या आप जानते हैं कि आपके घर में पैसा आने का संबंध काफ़ी हद तक आपकी किस्मत पर भी निर्भर करता है? अपनी किस्मत को चमकाने में सिर्फ़ एक ही व्यक्ति सबकी मदद करता है और वो व्यक्ति है स्वयं भगवान। जी हाँ दोस्तों, किस्मत के बंद ताले खोलने के लिए सारा खेल भगवान को प्रसन्न करने का होता है। भगवान को मनाने के लिए हर घर में एक पूजा घर तो ज़रूर होता है। यहाँ लोग हर रोज पूजा आराधना भी करते होंगे, लेकिन जब बात बहुत सारा धन कमाने की आती है तो आपको पूजा पाठ के अलावा और भी कुछ चीज़ें करनी होगी। आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताएँगे जिनका संबंध भगवान, आपकी किस्मत और वास्तु तीनों से है। जब ये तीनों चीज़ें आपस में मिलती है तो आपको अपार धन की प्राप्ति होती है। तो चलिए जानते हैं उन उपायों के बारे में। पहला उपाय, हर पूजा घर में एक लक्ष्मी माँ की मूर्ति अवश्य होनी चाहिए। कई लोग पूजा घर में उनकी प्रतिमा रखते हैं, लेकिन जब लक्ष्मी माँ की मूर्ति होती है तो उनकी पूजा पाठ और साफ़ सफ़ाई और भी अच्छी तरीके से होती है। कोशिश करें कि पूजा घर में रखी ये लक्ष्मी माँ की मूर्ति चांदी की बनी हो। यह मूर्ति आकार में छोटी या बड़ी है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। बस यदि ये चांदी की बनी होंगी तो ज़्यादा फ़ायदा करेगी। हालाँकि चांदी की मूर्ति नहीं खरीद पाने पर आप अन्य धातु की मूर्ति भी ला सकते हैं। मूर्ति को पूजा घर में सिर्फ़ दिखाने के लिए नहीं रखना चाहिए, बल्कि कम से कम हफ़्ते में एक दिन, यानी शुक्रवार को माँ लक्ष्मी की आरती करनी होगी और उन्हें पाँच फलों का प्रसाद भी चढ़ाना होगा। ऐसा करने से लक्ष्मी माँ प्रसन्न होती है और घर में धन की वर्षा करती है।
दूसरा उपाय, बुधवार के दिन भगवान गणेश के मंदिर जाए और वहां पर 101 रुपया या इससे अधिक की दक्षिणा चढ़ाए। इसके बाद पंडित जी से बदले में एक रुपए का सिक्का वापस मांग ले। अब इस सिक्के को आप घर के पूजा स्थान में सुपारी के नीचे रख दे। आप जब रोजाना भगवान की पूजा करें तब इस सिक्के और सुपारी की भी पूजा करें। इस उपाय को करने से आपकी तिजोरी में रखा धन दिन दुगनी और रात चौगनी रफ्तार से बढ़ने लगेगा। तीसरा उपाय, आप सभी घर के पूजा घर में भगवान को फूल जरूर चढ़ाते होंगे, लेकिन यदि आप रोज सुबह मंदिर जाए और वहां पर प्रसादी चढ़ाए तो पंडित जी से भगवान के चरणों में रखा एक फूल मांग ले। अब इस फूल को आप शाम के समय अपने घर के पूजा स्थान में रख सकते हैं। ऐसा आप रोजाना या हफ्ते में एक बार जरूर करें। आपके घर कभी भी कोई पैसों की कमी नहीं होगी और धन आगमन के नए रास्ते भी खुल जाएंगे।